नमस्कार दोस्तों, अभी एक ऐतिहासिक फैसले में भारत के सुप्रीम कोर्ट ने शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब के आरक्षण व्यवस्था में उपवर्गीकरण की अनुमति दे दी है। जी हां दोस्तों, through this landmark judgment of a seven जज bench of the Supreme Court of India comprising the Chief Justice of India D Y Chandrachud will try to reframe the future of SC ST reservation in India. तो दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जैसे आर्टिकल 15 का क्या रोल है, आर्टिकल 16 का क्या रोल है, important judgments like EV Chinnaiah case क्या था, इंदिरा साहनी केस क्या था, uh, दविंदर सिंह केस क्या है, पंजाब सरकार और ज्ञानी जैल सिंह जी का क्या इसमें किरदार था, और पूरे के पूरे जजमेंट को, पूरे के पूरे इतिहास को खोल के रख देंगे। और पूरा का पूरा कोशिश है कि आरक्षण को आप सभी लोग जानते ही हो, बट और भी बेहतर तरीके से और भी करीब नजरों से समझ पाए, जान पाए। तो अगर आपको विषय पसंद आ रहा है, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए काफी जरूरी भी है, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको एक कोट के माध्यम से स्टार्ट करना चाहता हूं, जो कि father of political science Aristotle साहब ने कहा था रिगार्डिंग दिस टॉपिक। वो कहते हैं कि the worst form of inequality is to try to make unequal things equal. और कुछ वैसा ही चीज आरक्षण एक्चुअली सही करना चाहता है कि दो अनइक्वल चीजों को आप बराबर ट्रीट कर रहे हो। इक्वल्स को इक्वल ट्रीट करिए, बट अनइक्वल्स को अगर आप इक्वल ट्रीट कर रहे हो, ये सबसे बड़ा समाज का अन्याय माना जा सकता है। क्या है मुद्दा, रिजर्वेशन क्या है, आरक्षण क्या है? देखिए एकदम सरल भाषा में, आप लोग ने क्लासेस में तो पढ़ा ही होगा, आरक्षण का मुख्य उद्देश्य यह है कि पकड़ लीजिए दो बच्चा है, एक बच्चा एक ऊंची सीढ़ी पे पहले से खड़ा हुआ है और दूसरा बच्चा पिछड़े जाति का है, एस सी एस टी का है या कोई भी ऐसी जनजाति का है जो हिस्टोरिकली चैलेंज था, जिनको हमने ही एज इनइक्वल्स ट्रीट किया था इतिहास में। इतिहास आपने पढ़ा था, हरिजन्स का इतिहास, अनटचेबल्स का इतिहास आपने पढ़ा था, और उस वजह से ना उनको शिक्षा का व्यवस्था मिला, ना स्वास्थ्य का व्यवस्था मिला, ना फिर अच्छे संसाधन मिले जिसके माध्यम से वो लोग आज की डेट में 2024 में आके हमारे बराबर खड़ा हो पाए। उस चीज का जो लैकिंग था, उस वजह से वो एक निचले पेडेस्टल में खड़े हुए हैं और उनके तुलना में कुछ प्रिविलेज लोग अगर ऊपर के सीढ़ी में खड़े हुए हैं, इन दोनों को बराबर आप एक एग्जाम में बिठा के या फिर एक दफ्तर में, एक ऑफिस में बिठा के इक्वल कुर्सी में अगर आप आज बिठा देंगे तो इक्वल परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। उनको हमें थोड़ा सा सहूलियत देना पड़ेगा, उनकी सीढ़ी हमें थोड़ी ऊंची आर्टिफिशियली कर देना पड़ेगा। और जब ये इस नीचे वाली सीढ़ी से ऊपर वाली सीढ़ी में छलांग लगा के ऊपर आएगा सरकार की सहायता के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट की सहायता के द्वारा, तब जाके कंपटीशन बराबर का होता है। यही चीज आरक्षण करना चाहता है और हमारा संविधान ये दो चीजें सत्यजीत सर ने अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस में हाल फिलहाल में इसको कवर भी करवाया था, आर्टिकल 15 सब क्लॉज 4 और आर्टिकल 16 सब क्लॉज 4, इन दोनों के माध्यम से आपको देखने को मिलता है कि nothing in this article shall prevent the state from making special provisions. ये सबसे इंपॉर्टेंट शब्द है, स्पेशल प्रोविजंस हम लोग बनाते हैं कुछ ऐसे लोगों के लिए जिनको हिस्टोरिकली हम ही ने you know mistreat किया था, उनको हमने डिमीन किया था, उनको समाज से दूर रखा था, उनको समाज के जो संसाधन है, जो हेल्थ फैसिलिटी है, एजुकेशन फैसिलिटी है, उनको किताबों को छूने तक नहीं दिया गया था, और आप आज बोल रहे हो कि अचानक से वो आके हमारे बराबर पढ़ने लिखने लग जाए, वो चीज नहीं है, ठीक है। तो वो उचित भी नहीं है और इसीलिए उनकी एडवांसमेंट के लिए socially and educationally backward classes के लिए सरकार कुछ नियम बना सकती है और ये एक मौलिक अधिकार भी है, फंडामेंटल राइट भी है। और उसी तरीके से नौकरी में भी उनको ये व्यवस्था मिलना चाहिए। तो आर्टिकल 16 सब क्लॉज 4 ये कहता है कि state from making any provisions for reservation in appointment और posts in favour of any backward classes. आप जब भी एपीएससी यूपीएससी का फॉर्म भरते हो तो आप देखते हो वहां पे आरक्षण का व्यवस्था होता है, एसटीज के लिए रिजर्व्ड सीट्स रहते हैं, एससीज के लिए रिजर्व सीट्स रहता है। तो वही चीज कहीं ना कहीं इन दोनों अनुच्छेदों ने मुकम्मल कराया है। आपको ये बेसिक इंफॉर्मेशन तो पता ही होगा, बट मुद्दा आज के दिन में क्या है, भारत में आज क्या स्थिति है आरक्षण का, इसको समझने के लिए ये फिगर आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। अगर आप देखेंगे आज की स्थिति में ओबीसीज को कुल सत्ताईस परसेंट, सत्ताईस प्रतिशत रिजर्वेशन दिया गया है, एससीज को 15%, शेड्यूल्ड ट्राइब्स को 7.5%, ठीक है, और ईडब्ल्यूएस को 10%। अगर टोटल समअप करेंगे तो रिजर्व्ड सीट्स बन जाता है, रिजर्व सीट्स की पूरी संख्या बन जाती है 59.5%, ठीक है। और उसी तरीके से मेरिट में अनरिजर्व सीट्स आपका 40.5% बन जाता है, ठीक है। तो ये ब्रेकअप है। अब बांग्लादेश में भी एक बहुत बड़ा मुठभेड़ चल रहा है, आपको पता होगा शेख हसीना जी जो प्रधानमंत्री थे भारत के, सॉरी बांग्लादेश के, उन्होंने रिजाइन कर दिया है। और बांग्लादेश में रिजर्वेशन कितना था? 56%, यहाँ पे भारत में उससे ज्यादा है, ठीक है। बट क्या ये सही है, क्या रीसेंट जजमेंट है, और इतिहास में किस तरीके से ये चीज इवॉल्व हुआ और आज की स्थिति में हम पहुंचे, चलिए सारी चीजों को डिस्कस करते हैं एक एक करके इस वीडियो में। देखिए, रीसेंट का सबसे जरूरी है कि सर 2024 में क्या हुआ ये बताइए सबसे पहले। ठीक है, सबसे पहले 2024 में मैं आपको वर्डिक्ट बताता हूं, बट उसकी पीछे की इतिहास ऐसा नहीं कि ये 2024 में हुआ है, इसकी इतिहास 1975 तक डेट बैक करता है।
The history that I am talking about dates back to 1975, ठीक है, 1975 से ही ये लड़ाई चल रही है सुप्रीम कोर्ट में। यू नो, वो जो बोलते हैं ना कानून में देर है बट अंधेर नहीं, तो उसी तरीके से, उसी तरीके से कानून अपना काम कर रही थी। शायद हम लोग पैदा भी नहीं हुए थे, बट आज जाके फाइनल रिजल्ट मिला है। तो चलिए देखते हैं, समझते हैं कि हुआ क्या है। अ सेवन जज बेंच था, इसमें chief justice of India Dhananjay Chandrachud ji भी थे और उसके अलावा बाकी और छह लोग, छह जजेस थे। और इनका एक स्प्लिट हुआ सिक्स इज टू वन, मतलब छह जजेस ने इस जजमेंट को फेवर करा और एक जज ने, जो कि जस्टिस बी एम त्रिवेदी जी है, उनके बारे में भी मैं बात करूंगा आगे चल के, तो त्रिवेदी जी ने इसको नकारा, उन्होंने डिसेंट जनाया अपना। स्प्लिट परमिटेड द स्टेट्स, क्योंकि छह लोगों की अनुमति थी तो हम लोग आगे बढ़ जाएंगे, इस जजमेंट को पास कर देंगे। तो create sub classification within the SC and ST. अब सब क्लासिफिकेशन क्या है, ये सबसे बड़ा शब्द है, इसको समझने के लिए आपको सब क्लासिफिकेशन का अर्थ समझना होगा। सब क्लासिफिकेशन मतलब जैसे दोस्तों एससी तो एक बहुत बड़ी समुदाय जो अनुसूचित जाति होता है उसको एसटी, एससी कहते हैं, और अनुसूचित जनजाति होता है उसको एसटी कहते हैं। बट क्या ये एससी एंड एसटी एक, एक होमोजेनस एंटिटी है? ऐसा नहीं होता है। एससीज के अंदर भी बहुत सारे सब क्लासेस, सब ट्राइब्स बहुत सारे छुपे हुए होते हैं। जैसे कि मैं आपको अगर आप असम की ही बात करूं, ठीक है, असम की अगर एससी की बात करें, these are all the communities. आप लोग काफी सारे टाइटल्स को जानते भी होंगे, जैसे बनिया है, धोबी है, धोली है, हीरा है, जालकोट है, झाली है, लाल बेगी है, महारा है, ठीक है। ये ऑफिशियल साइट में, असम गवर्नमेंट की साइट में मुझे मिला है, ठीक है। ये सारे जो है एससी कम्युनिटी के बिलोंग करते हैं। उसी तरीके से एसटीज का दो अलग-अलग विभाजन दिया गया है, जो ऑटोनोमस काउंसिल्स के है, जो ऑटोनोमस काउंसिल्स के नहीं है। चकमा ट्राइब है, दिमासा है, कचारी है, गारो है, हजांग है, हमार है, खासी है, जयंतिया है, ठीक है। तो इस तरीके से 15 यहाँ पे, यहाँ पे 14 है। ये सारे सोनोवाल, लालोंग, मेश, होजाई, अ, देवरी, आपने सुना होगा ये सारी चीजें। So all this people actually comprise ST, all this people actually comprise SC. But आपसे अगर पूछा जाए कि हम जो रिजर्वेशन दे रहे हैं, ये जो रिजर्वेशन है 15% पकड़ लीजिए एससी के लिए दे रहे हैं, क्या ये 15% पूरे के पूरे कम्युनिटी को मिलता है या फिर उनके सिर्फ कुछ सिलेक्टेड लोग ही इसका बार-बार फायदा उठा रहा है? इसका उदाहरण समझ, समझाने के लिए मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूंगा। पकड़ लीजिए एक आईएएस ऑफिसर है जो कि एससी कम्युनिटी से बिलोंग करता था, ठीक है, एक एससी कम्युनिटी का लड़का था, काफी मेहनत किया, उन्हों-, उन्होंने यूपीएससी क्रैक किया, आईएएस बन गया। अब उनका जो बेटा होगा अब उनका तो स्टेटस एलिवेट हो जाता है, इकोनॉमिकली वो आगे निकल गए हैं, पोजीशन वाइज भी सोशली आगे निकल गए हैं, तो अपने बेटे को ऑटोमेटिकली वो अच्छे जगह पढ़ाएंगे, अच्छा संसाधन देंगे, शिक्षा देंगे, स्वास्थ्य देंगे। पकड़ लीजिए वो इस कम्युनिटी के बिलोंग करते थे, एक दूसरा कम्युनिटी का भी उनका ही दोस्त था, ठीक है, ये कैंडिडेट वन था, ये कैंडिडेट टू है, एससी के ही अंदर की बात कर रहा हूं मैं। इनका यूपीएससी नहीं निकला, प्री निकल गया, मेंस निकल गया, इंटरव्यू नहीं निकला। अब ये जो महाशय है इनको तो वो अपलिफ्टमेंट नहीं मिला होगा जो आईएएस ऑफिसर साहब को मिला होगा, इकोनॉमिकली हो जाए, सोशली हो जाए। कल को इनका भी शादी होता है, इनका भी बेटा होता है, तो ये जो सन वन है और ये सन टू है, कौन ज्यादा प्रिविलेज्ड है आप बताइए? दोनों एससी है। आप बोलोगे सर हम लोग तो पिछड़े जाति के बिलोंग करते हैं, हिस्टोरिकल पास्ट है हमारा, हिस्टोरिकल रॉन्ग डूइंग्स हुआ है हमारे साथ, बिल्कुल हुआ है। मैं ये सब नहीं कह रहा हूं कि एक बार आईएएस बनते ही आपकी हिस्टोरिकल पास्ट माफ हो जाती है, बट मैं ये कह रहा हूं कि एससी कम्युनिटी में ही अलग-अलग जनजातियों का अलग-अलग लेवल ऑफ एडवांसमेंट है। कुछ जातियां सब कास्ट आगे निकल जाता है because of their previous generation, और कुछ जातियां because of their previous generation पीछे ही रह जाते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने वही कहा कि हमें जो ये पंद्रह परसेंट एससी रिजर्वेशन है भाई, क्या हम इसको भी सब कैटेगराइज करते हैं, इसको बढ़ाया नहीं जा रहा है, पंद्रह परसेंट ही रहेगा टोटल रिजर्वेशन। बट पकड़ लीजिए ये टोटल, ये जो पांच जाति है ये बहुत प्रिविलेज हो गया है ऑलरेडी, इनके घरों में अच्छी संसाधन है, अच्छा काम कर रहे हैं ये लोग, सोशली अपलिफ्ट हो गए हैं, तो क्या हम लोग को इनको थोड़ा पकड़ लीजिए इस पंद्रह परसेंट में से दो परसेंट इनको दे देते हैं, बाकी लोगों को थोड़ा ज्यादा परसेंटेज दे देते हैं, तेरह परसेंट सारा इनमें बांट देते हैं, बाकी का बचा हुआ दो परसेंट सिर्फ इनको दे देते हैं, क्योंकि जरूरत इन लोगों को ज्यादा है। सरकार का सहायता इस आदमी को थोड़ा कम होगा, इस आदमी को थोड़ा ज्यादा होगा। ये पूरा का पूरा verdict है। आप समझ पा रहे हो कि नहीं मेरे को कमेंट सेक्शन में बताते चलिएगा। ठीक उसी तरीके से एसटीज के लिए भी पकड़ लीजिए बर्मन्स थोड़ा आगे निकल गया है, बोडोस अभी भी पीछे है, तो बोडोस को क्यों ना वो जो साढ़े सात प्रतिशत हम लोग रिजर्वेशन देते हैं इसका ज्यादा शेयर बोडो को जाना चाहिए, बर्मन को थोड़ा कम दे देते हैं। क्योंकि आइडिया क्या है, बहुत लोगों को खराब लग रहा है, बहुत सारे एसटी इसमें आवाज उठा रहे हैं। मैं ये कहना चाहता हूं ये रिजर्वेशन भाई साहब अनरिजर्व कैटेगरी को नहीं जा रहा है, जो साढ़े सात प्रतिशत है उसको तो चेंज ही नहीं किया जा रहा है, उसको तो वही इंटैक्ट रखा जा रहा है। आप ही के लोगों के बीच में उसको ज्यादा अच्छे तरीके से रैशनलाइज तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा ताकि आपकी जाति का अपलिफ्टमेंट हो पाए। ये पूरा का पूरा verdict है। अब इसमें ये सही है कि गलत है, देखिए इसमें एक परसेंट भी चीज मैं अपना पर्सनल ओपिनियन नहीं दे रहा हूं, ये सारा जजेस का ओपिनियन है। अब इसमें ही जज बेंच अगर मैं दिखाऊं, अच्छा एक और बेंच दिखाने से पहले किसने क्या कहा वो बताने से पहले आपको थोड़ा सा एक क्राइटेरिया बता देता हूं। ये जरूर से कहा है सुप्रीम कोर्ट ने कि स्टेट कैन not, और ये पूरा का पूरा काम स्टेट को दिया जा रहा है, बहुत बड़ी इसमें ट्विस्ट है। आप ध्यान से अगर यहाँ पे जजमेंट पढ़ेंगे through sub quotas to the most backward communities within this categories. और ये काम जनरली देखिए, अगर आपने संविधान पढ़ा है, जनरली ये काम प्रेसिडेंट का होता है कि कोई जाति को अगर हम S C S T status देंगे कि नहीं, बट ये काम अभी स्टेट गवर्नमेंट्स को दिया जा रहा है। अब इसका भी पूरा इतिहास है। क्या ये पहली बार हो रहा है? The answer is no. पहले कहाँ हुआ है, कब हुआ है, इसके लिए इतिहास जानना पड़ेगा, तो बने रहिए वीडियो में। अब देखिए, इन्होंने कहा कि you cannot give hundred percent to one subcaste. ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट मतलब साढ़े सात प्रतिशत का साढ़े मतलब पूरा का पूरा साढ़े सात प्रतिशत आप बोडो को नहीं दे सकते, आपको रैशनलाइज करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें काफी सारा रीजनल राजनीति भी अभी सामने आएगी। ठीक है, तो राजनीति नहीं कर पाएंगे। और ये जितना भी आप काम करोगे कि पकड़ लीजिए बोडो को थोड़ा ज्यादा दे दिया, कोचारी को थोड़ा कम दे दिया, हजोंग को थोड़ा ज्यादा दे दिया, ये सारा का सारा वैलिड डेटा के द्वारा प्रूव करना पड़ेगा कि बोडो कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन गवर्नमेंट कॉलेजेस में इतना है, गवर्नमेंट स्कूल्स में इतना है, इनको सही में जरूरत है इस चीज का। हजोंग कम्युनिटी ऑलरेडी आगे निकल चुका है, इतने प्रोफेसर्स हजोंग कम्युनिटी के हैं, इतने सारे आईएएस ऑफिसर्स हजोंग कम्युनिटी के हैं, तो उस तरीके का डेटा प्रेजेंट करके ही आपको ये पूरा का पूरा फॉर्मूला निकालना पड़ेगा। आगे चल के फॉर्मूले के ऊपर मैं आपसे भी थोड़ी बातें करूंगा, तो उसके बारे में आगे डिस्कस करते हैं। बट अभी बेंच थोड़ा सा देख लीजिए, ये पूरा का पूरा सात जजेस का बेंच था जो 2024 में इस जजमेंट को सुनाते हैं। यहाँ पे justice Manoj Mishra, justice Bela M Trivedi, justice B R Gavai. ये गवाई साहब और त्रिवेदी साहब का आपको you know का बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। ये गवाई साहब ही है जिन्होंने बाद में, मैं वीडियो के अंत में आपको क्रीमी लेयर स्टेटस के बारे में भी बताऊंगा। इन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट बताया about the creamy layer status in S C S T. हम लोग सभी लोग जानते हैं कि इंदिरा साहनी केस 1992 के बाद से ओबीसी स्टेटस में, ओबीसी की रिजर्वेशन में क्रीमी लेयर स्टेटस लाया गया था, ठीक है। बट क्या यही चीज हम लोग एससी एसटी में करने जा रहे हैं? वो चीज के बारे में खुलासा गवाई साहब ने किया। त्रिवेदी साहब ने तो, त्रिवेदी मैडम ने तो ये पूरा का पूरा नकार दिया था, ये जजमेंट जो सिक्स वन स्प्लिट हुआ था इन्होंने ही मना किया था। बाकी यहाँ पे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है, चंद्रचूड़ जी भी थे, विक्रम नाथ थे, पंकज मित्तल थे एंड सतीश चंद्र शर्मा थे। अब इसमें क्या स्प्लिट था? स्प्लिट नॉट परमिसेबल बताया त्रिवेदी मैडम ने, BM Trivedi, justice BM Trivedi, और बाकी सब ने बताया कि नहीं भाई, स्टेट्स को ही ये पावर दिया जाए, क्योंकि प्रेसिडेंट कहीं ना कहीं यहाँ पे बहुत सारे you know articles का भी सामना करना पड़ेगा। जनरली कास्ट डिटर्मिनेशन प्रेसिडेंट करते थे, अब स्टेट गवर्नमेंट को दे रहे हो, अब गवर्नमेंट के आने से डायरेक्टली राजनीति हो सकता है, मिसयूज ऑफ पावर हो सकता है, प्रेसिडेंट का पावर डाइल्यूट किया जा रहा है, कहीं ये जुडिशियल एक्टिविज्म तो नहीं है। देखिए मेरा पूरा भरोसा है इस जजमेंट के ऊपर, बहुत सारे पीआईएल्स, ठीक है, और फाइल होने वाली है, तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ, सारी अपडेट्स मैं आपको देता रहूंगा। बट पहले समझते हैं इस जजमेंट को एंड इसकी पूरी इतिहास को। त्रिवेदी मैडम ने, जस्टिस बी एम त्रिवेदी ने यहाँ पे आर्टिकल 341 को कोट किया। इन्होंने मना क्यों किया? इन्होंने बताया कि दिस जजमेंट जो आप कह रहे हो कि स्टेट गवर्नमेंट करेगी अब डिटर्मिनेशन, सब कास्ट डिटर्मिनेशन स्टेट गवर्नमेंट करेगा, तो वो चीज गलत है। वो इसलिए गलत है, अगर आप देखेंगे आर्टिकल 341 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्लियरली बताया गया है, president may with respect to state और union territory and state consultation with the governor public notification specified a caste, race, tribes और parts of groups within the caste. तो ये जो सब कास्ट या कास्ट डिटर्मिनेशन का काम है, as per article 341 it is of the president of India. और अगर आप ये चीज प्रेसिडेंट साहब से छीन के स्टेट गवर्नमेंट को दे रहे हो, राज्य की सरकार को दे रहे हो, आप पॉलिटिसाइजेशन तो कर ही रहे हो, प्रेसिडेंट का पावर भी डाइल्यूट कर रहे हो। तो ये चीज कहीं ना कहीं इन्होंने कोट करके मना कर दिया, बट बाकी जजेस ने कोट किया आर्टिकल 142 का, ठीक है। तो ये देखिए आर्टिकल्स <laughs> काफी इंपॉर्टेंट है, 341, 142। तो 142 में क्या बताया गया कि supreme court in the exercise of its jurisdiction में पास एनी डिग्री, डिग्री मतलब लॉ, ठीक है, और make any such order necessary for doing complete justice. बोले कि जस्टिस करने के लिए काफी जरूरी हो गया है कि हम इस नतीजे पे आए कि स्टेट्स की अभी, सरकारों की अभी जरूरत पड़ गई है। अब ये क्या जरूरत पड़ गया है और क्या अचानक अभी से हुआ है? नहीं दोस्तों, ये चीज तो 1975 से चल ही रहा था 2004 तक, ठीक है, और ये पंजाब सरकार कर रही थी। बट ये बताइएगा कि क्या ये जुडिशियल एक्टिविज्म है आपके मुताबिक या नहीं, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब चलिए इतिहास के बारे में बात करते हैं। मैं पंजाब सरकार के बारे में तब से बात कर रहा हूं। देखिए ये जो चीज है कि अब स्टेट गवर्नमेंट डिटरमाइन करेगी सब कास्ट को कि हमारे स्टेट में से किस जाति का कितना प्रगतिशीलता है, ये डिटर्मिनेशन एक्चुअली पहले भी पंजाब सरकार करती थी। 1975 के द्वारा, सॉरी 1975 के समय से ही पंजाब सरकार issued notification giving the first preference in scheduled caste reservation to the Valmiki community and the Mazhabi Sikh community. दो कम्युनिटीज हैं, वाल्मीकि समुदाय के लोग और मजहबी सिख लोग जो है, उनको ये प्रेफरेंस पहले से मिल रहा था, two of the most backward communities. ऐसा माना जाता है पंजाब के राज्य में सबसे बैकवर्ड कम्युनिटीज से बिलोंग करते हैं ये मजहबी सिख लोग और वाल्मीकि समुदाय के लोग। तो इनको कहीं ना कहीं ये सब कास्ट के हिसाब से इनको थोड़ा ज्यादा रिजर्वेशन का, आरक्षण का सुविधा मिलता था। और ये 1975 के समय यू नो पंजाब के मुख्यमंत्री थे ज्ञानी जैल सिंह जी, जो कि पहले सिख प्रेसिडेंट भी बने बाद में भारत के। तो इनके बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है, थोड़ा सा आपके पढ़ने के लिए मैंने ये डाल दिया था। उसके बाद 2004 में एक केस होता है, तो ये 1975 में तो पास कर दिया था, ठीक है, तो 1975 में नोटिफिकेशन के द्वारा ये पास हो गया था, वो चल रहा था। चलते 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 किसी ने नजर भी नहीं डाला। कुछ लोग नॉन मजहबी लोग इसके खिलाफ आवाज तो उठाते थे, बट उनका दबा दिया जाता था आवाज। बट बाद में 2004 में जब आंध्र प्रदेश ने भी कुछ ऐसा ही करने की कोशिश करा अपने स्टेट में, तब बना ईवी चेन्नैया केस। ठीक है, अब ये चेन्नैया केस काफी महत्वपूर्ण है आपको समझने के लिए। अब 2004 में this was challenged after apex court struck down the similar law in Andhra Pradesh in the EV Chinnaiah versus state of Andhra. ठीक है, अब इसमें क्या हुआ था, इन्होंने भी ऐसा ही Sub-classification करने की कोशिश किया और यहाँ पे 5 जजेस का एक बेंच बना सुप्रीम कोर्ट में, जिन्होंने कहा कि this is violation of article 141। ठीक है, तो एज पर आर्टिकल 141 के मुताबिक वायलेट तो बहुत सारे आर्टिकल्स को करता ही है, बट आर्टिकल 141 को हम लोग इन्वोक करके आपकी इस sub classification right of the state government को हम स्ट्रक डाउन करते हैं। अब आर्टिकल 141 क्या है? Law declared by Supreme Court to be binding on all courts. तो बहुत सारे एक्चुअली ये जजमेंट क्यों आया था, बहुत सारे हाई कोर्ट्स में भी ये सब केसेस चल रही थे। मैं हाई कोर्ट्स के भी कुछ इंपॉर्टेंट चुनिंदे केसेस को आपको बताऊंगा। तो अगर किसी हाई कोर्ट ने अगर आपको अनुमति दे भी दी होगी, अब सुप्रीम कोर्ट का क्योंकि कह रहा है तो आपको ये मान, मानना पड़ेगा। ठीक है, we are invoking article 141। अब समझते हैं कि verdict क्या हुआ था 2004 में, ऐसा क्या हुआ था ईवी चेन्नैया केस में। देखिए ईवी चेन्नैया केस यहाँ पे the court held that any attempt to create differentiation within the SC list would essentially amount to tinkering with it for the for which the constitution does not empower states. बोले कि सिंपल है, आर्टिकल 341 कहता है राष्ट्रपति साहब को ये पावर दिया गया है, जो currently justice B M Trivedi साहब ने भी, G S justice B M Trivedi ma'am ने भी इन्वोक किया है। तो वो कहते हैं कि 341 ओनली एम्पावर्स द प्रेसिडेंट। तो आप कैसे स्टेट सरकारों को, स्टेट के राज्यों को, सरकारों को आप ये पावर दे रहे हो? This violates, and not just that, it also violates Article 14, right to equality. ठीक है, तो इस बात को कह के 2004 में ईवी चेन्नैया केस में इन्होंने स्ट्रक डाउन कर दिया था। अब पंजाब की सरकार के सामने एक बड़ा मुठभेड़ आ गया कि भाई वाल्मीकि कम्युनिटी के लोग गुस्सा हो जाएंगे, ठीक है, मजहबी सिख लोग गुस्सा हो जाएंगे। कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स तो था ही, बट उसके साथ साथ एक नेक उद्देश्य भी रहा होगा। वो लोग चले जाते हैं पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में। ठीक है, 2006 में पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट वो चले जाते हैं in doctor Kishan Pal case versus state of Punjab. तो यहाँ पे फिर से हाई कोर्ट ने भी मना कर दिया क्योंकि आर्टिकल 141 लागू हो चुका था। 141 के तहत सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ हाई कोर्ट फिर कैसे ऑर्डर सुनाता। अब पंजाब सरकार कहती है कि भाई सुप्रीम कोर्ट ट्राई कर लिया, हाई कोर्ट ट्राई कर लिया, छोड़ो, एक नया एक्ट ही पास कर देते हैं। ठीक है, इसी के साथ ये लोग एक्ट पास करते हैं क्योंकि लेजिस्लेशन का पावर तो स्टेट गवर्नमेंट के पास होता है। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट क्या करता है, ऑलरेडी प्रेजेंट लॉज के इंटरप्रिटेशन दे सकता है, संविधान की इंटरप्रिटेशन दे सकता है, पर नया कानून ही चेंज कर दे, अगर हम कानून ही बना दे नया, तो उसमें कुछ नहीं कर पाएंगे।
जुडिशियल रिव्यू हालांकि होता है, बट कानून बनाने की कोशिश किया इन्होंने, Punjab scheduled caste and backward classes reservation in services act 2006। तो इन्होंने फिर से रीइंट्रोड्यूस किया, कुछ नहीं है, वही काम करना था, पहले नोटिफिकेशन के द्वारा हो रहा था, तो ये नया एक्ट बना दिया अनु, एक अनु, अनुच्छेद के द्वारा, एक्ट के द्वारा वाल्मीकि और मजहबी सिख लोगों को फिर से रिजर्वेशन का सुविधा थोड़ा ज्यादा देने की कोशिश थी। ठीक है, अब आपको पता है कि जब किसी कम्युनिटी को आप थोड़ा ज्यादा फेवर करेंगे, उसके विरोधिता करने के लिए भी लोग खड़े हो ही जाते हैं। और यहीं पे सामने आता है दविंदर सिंह केस। ठीक है, अब यह दविंदर सिंह क्या थे? ये दविंदर सिंह केस ने इस पूरे एक्ट को स्ट्रक डाउन करने की कोशिश की। अभी क्लाइमेक्स की तरफ पहुंच ही रहे हैं, सुनिएगा ध्यान से। दविंदर सिंह केस काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए, मैं अभी तक आपको यहाँ पे डॉक्टर किशन पाल केस तो पढ़ा ही चुका हूं, बट इसके बाद दविंदर सिंह केस में क्या होता है, in this case challenge by Davinder Singh, a member of the non Valmiki community. ठीक है, नॉन वाल्मीकि नॉन मजहबी सिख थे, डेफिनेटली इनको लॉस हो रहा था, तो ये एससी कम्युनिटी के ही लोग थे। मैं वही कह रहा हूं कि बोरो भी एससी है, हजोंग भी, सॉरी बोरो भी एसटी है और हमार भी एसटी है। अगर आप बोरो को थोड़ा ज्यादा रिजर्वेशन दे दोगे, सोनवाल को नहीं दोगे, हमार को नहीं दोगे, तो उनको खराब लगेगा। वैसे ही खराब लगने वाले एक व्यक्ति थे दविंदर सिंह, तो ये सामने आते हैं एंड ये केस कर देते हैं कि भाई ये तो गैर कानूनी है, ये पूरा का पूरा एक्ट, ये क्या लगा के रखे हो पंजाब एससी एनबीसी के एक्ट। ठीक है, तो the high court in 2010 struck down the act. इस एक्ट को फिर हाई कोर्ट ने स्ट्रक डाउन कर दिया, कारण वही article 141, leading to a appeal at the Supreme Court. फिर पंजाब गवर्नमेंट उस हाई कोर्ट की, पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में वो लोग गए थे, पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने कहा कि भाई माफ करो, बार बार तुम यही सेम चीज लाके हमारे सामने खड़ा कर दे रहे हो, this violates the EV Chinnaiah case. EV Chinnaiah case 2004 को मत भूलिएगा, मूल सिद्धांत ईवी चेन्नैया केस ही है। ईवी चेन्नैया केस में सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्रक डाउन किया था जब आंध्र प्रदेश कोशिश कर रहा था इस चीज को लाने का। तो बोल रहे कि ईवी चेन्नैया में एक बार जब बोल दिया है उच्चतम न्यायालय ने, तुम बार बार इसको कोशिश क्यों कर रहे हो, नहीं करेंगे। और इसका अगर आपको हल निकालना है तो हमारे पास मत आइए, अब सुप्रीम कोर्ट जाइए। तो पंजाब सरकार भी हार मानने के लिए तैयार नहीं थी। ठीक है, वो जब हाईकोर्ट ने मना कर दिया तो 2014 में वो पहुंचते हैं सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, तो 14 में फिर एक फाइव जज बेंच बनता है। ठीक है, एक फाइव जज बेंच बनता है कि ठीक है इसको भी डिस्कस करते हैं, Punjab SC and BC act को भी डिस्कस करते हैं, और ईवी चेन्नैया केस क्या सही था, सुप्रीम कोर्ट ही डिस्कस कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई हो चुकी है, लेकिन फिर से रिकंसीडर करते हैं कि क्या ईवी चेन्नैया केस में कुछ गलती किया हमने।
क्या इसको लागू रखना चाहिए कि इसको वायलेट कर देना चाहिए, खारिज कर देना चाहिए, रद्द कर देना चाहिए, इसके बारे में भी डिस्कस करते हैं। तो फिर 2010 में, अ, 14 में ये स्टार्ट होता है और 2020 पहुँचते पहुँचते, देखिए <laughs> देर है अंधेर नहीं, आप थोड़ा धैर्य रखिएगा। तो 2014 से पहुँचता है 2020 में और वहाँ पे एक महान व्यक्ति सामने आते हैं, जस्टिस अरुण मिश्रा साहब। इनका मैं फोटो भी लगा दिया हूँ, सैल्यूट है इस साहब को, ठीक है। जस्टिस अरुण मिश्रा कहते हैं, ठीक है, he was heading the Davinder Singh case, ठीक है, जो पंजाब सरकार के विरुद्ध था। तो दविंदर सिंह केस में ये कहते हैं, दो बहुत लैंडमार्क स्टेटमेंट्स है, मैं इसलिए पूरा कोटेड स्टेटमेंट लाया हूँ आप लोग के लिए। The ruling noted that the court and the state cannot be in a silent spectator and shut its eyes to the stark realities. बोल रहे कि राज्य और कोर्ट, कचहरी अपना आँख मूंद करके अन्याय को नकार नहीं सकती दोस्तों, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको भी, आप दिल पे हाथ रख के बोलिएगा, क्या एससी के सभी लोग अपलिफ्ट हो गए हैं या कुछ चुनिंदे प्रिविलेज लोग जो पहली जनरेशन के पावर और you know privilege की वजह से एससी कम्युनिटी के अंदर ही मैं बात कर रहा हूँ, आ, काफी आगे निकल चुका है। आज भी एससी एसटी कम्युनिटी के लोग कोयले के खदान में ट्रैप होके अपना जान दे देते हैं और कुछ एससी एसटी लोग काफी समाज में आगे निकल चुके हैं, अच्छा काम भी कर रहे हैं। तो क्या ये हमारा मौलिक दायित्व नहीं होता है कि जो एससी एसटी में है और अभी भी पिछड़े जातियों में गिने जाते हैं, काम करते हैं, उपवर्गों में गिने जाते हैं, क्या उनको भी आगे लाने का हमारा दायित्व नहीं बनता है? तो अरुण मिश्रा साहब ने ये कहा और उन्होंने फिर से कहा, crucially it disagreed with the premise that scheduled caste are a homogeneous group. बोले कि शेड्यूल्ड कास्ट एक ग्रुप है ही नहीं, शेड्यूल्ड कास्ट के अंदर भी ऐसे छोटे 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 बहुत सारे और ग्रुप्स है, सब कास्ट है, सब कैटेगराइजेशन इनका होना चाहिए। अब इस कैटेगरी का लोग आगे निकल चुका है तो इनको थोड़ा कम सुविधा दो, इस कैटेगरी के लोग अभी भी काफी पीछे है तो इनको थोड़ा ज्यादा सुविधा दो। तो वही चीज ये कहते कहते ये केस आगे बढ़ा। 2020 में ये सारी बातें, घटनाएँ हो रही थी, बट इसमें इशू ये हो गया, इन्होंने एक और चीज कहा कि unequals within the list of scheduled caste and scheduled tribes and socially and educationally backwards को हम लोग को ठीक करना है। बट इसमें एक चीज ये हो गया, ये देखिए, फिर वो 2020 की बात है, फिर कोरोना काल आया, बहुत सारी केसेस के लिए पेंडेंसी हुआ। Fast forward to seventeen of January 2024, ठीक है, सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी 2024 में ये केस फिर से बैठती है, but this time what है सेवन जज बेंच। ठीक है, आप बोलोगे सर सेवन जज बेंच क्यों किया गया? देखिए, सेवन जज बेंच करने का एक बहुत बड़ा मकसद था। मैंने आपको जब ईवी चेन्नैया केस पढ़ाया था आंध्र प्रदेश का, वो फाइव जज बेंच था। तो उस जजमेंट को और जस्टिस अरुण मिश्रा साहब को कहीं ना कहीं आप उनकी नोशन समझ के समझ ही गए होंगे कि he was trying to you know surpass the E V Chinnaiah case, उसके खिलाफ जा रहे हैं। तो इन्होंने सोचा कि फाइव जज बेंच का जो you know सुनवाई है, फैसला है, उसको अगर हम लोग और भी अच्छी तरीके से सात जजेस की बेंच के द्वारा डिस्कस करके बनाएंगे तो वो फैसला और भी बेहतर होगा। तो इसी के साथ you know five जज से बढ़ा के बेंच साइज इसको सात जजेस की बेंच बनाई गई और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का बेंच बनाया गया। मतलब वहां पे खुद उस केस में जो 2024 की केस की बात कर रहे हैं, इस केस में ये दविंदर सिंह और you know EV Chinnaiah case की ही चर्चे में आगे बढ़ते बढ़ते सेवन जजेस बेंच की आ, एक केस बन गई। और यहाँ पे जनवरी फरवरी में इसकी तीन कंटिन्यूअस दिनों में, कंसेक्यूटिव दिनों में बातें हुई, डिस्कशन हुई, you know जो कचहरी में यूजुअली चलता है। और ये कहीं ना कहीं आप देख रहे हो सत्रह जनवरी से चल रहा था, तो जनवरी फरवरी में ये खत्म होता है, बट जजेस ने, बेंच ने अपना डिसीजन जो है रिजर्व कर लिया था, ठीक है, और उन्होंने अपना डिसीजन नहीं सुनाया, बोला कि ठीक है, हमने आप सभी लोगों का पक्ष सुना, ठीक है, पक्ष का भी सुना, विपक्ष का भी सुना, और हमारा जो भी सुनवाई होगा हम आपको बता देंगे भाई, ठीक है, हमें थोड़ा समय दीजिए कि क्या सब कैटेगराइजेशन होना चाहिए एस सी एस टीज में और कौन करेगा ये सब कैटेगराइजेशन, क्या राज्य की सरकार इसको करने के लिए क्या उनको परमिट कर देना चाहिए या फिर ये राष्ट्रपति साहब ही करते रहेंगे, क्या इसका पूरा का पूरा उद्देश्य है, किस तरीके से होगा। एंड इसमें एक फाइनल जजमेंट आता है जो मैंने verdict सुनाया था आपको। The bench decided, D Y Chandrachud ji की सेवन जज बेंच डिसाइडेड कि राज्य की सरकार ही अब सब क्लासेस और सब कैटेगराइजेशन करेगी और बिल्कुल अच्छे तरीके से करेगी। अब इसकी बहुत सारी पीआईएल्स और विपक्ष में आप में से बहुत सारे लोग भी बात कर सकते हो, आप बताइएगा मेरे को कि क्या ये पूरी की पूरी जो सुनवाई है, फैसला है, क्या ये सही है, जस्टिस अरुण मिश्रा साहब जो कह रहे हैं क्या ये सही है, ठीक है। और इस फाइनल जजमेंट के साथ ही इन्होंने रिवर्स कर दिया ईवी चेन्नैया केस को 2004 में। तो टाइमलाइन कुछ इस प्रकार का है, 1975 में पंजाब की सरकार, राज्य सरकार ये काम कर रही थी। कौन सा काम? Sub categorisation of caste within caste, वाल्मीकियों के लिए या फिर मजहबी सिख्स के लिए थोड़ा ज्यादा बेनिफिट दे रही थी। 2004 तक किसी ने आवाज नहीं उठाया। 2004 में आंध्र प्रदेश ने जब कोशिश किया इसको, मैं समराइज कर रहा हूं पूरी क्लास को, 2004 में फिर आंध्र प्रदेश ने जब कोशिश किया, ईवी चेन्नैया केस ने बोला कि नहीं कर सकता है, राज्य सरकार नहीं कर सकती है। फिर ये थोड़ा शांत रहा मैटर वाज सबजुडाइज। फिर 20 साल बाद 2024 में फाइनली एक और सुनवाई आती है कि भाई जो 1975 से 2004 तक हो रहा था वो सही था बिल्कुल, और आगे चल के भी यही अब होने वाला है। तो सभी राज्य की सरकारों को अभी अनुमति दिया जा रहा है कि आप अपने स्टेट में देखिए कौन सा जनजाति है, कौन सा जाति है जो आगे आ गया है या पिछड़ा ही रह गया है, जिसको जितने अनुसार जिस मात्रा में आरक्षण का आ, सुविधा मिलना चाहिए वो आप निर्धारित करें और आप उस आधार पे एस सीज एंड एस टीज को आगे बढ़ाइए। अब इसमें एक और मुद्दा सामने आता है जहां पे मैंने बताया था जस्टिस बी आर गवाई जी के बारे में। अब जस्टिस बी आर, यहां तक तो समझ में आ गया होगा आप लोग को कि भाई ठीक है सब कैटेगराइजेशन अब होगा, but justice B R Gavai ji एक बहुत बड़ी और स्टेटमेंट कहते हैं कि भाई ओबीसीज में रिजर्वेशन जब आया था 1992 में, ठीक है, इंदिरा साहनी केस था, इस केस के माध्यम से क्रीमी लेयर स्टेटस को भी लाया गया था। What is creamy layer? Creamy layer ये कहता है कि जो आपके कास्ट के अंदर प्रिविलेज्ड लॉट है, उस समय में एक लाख से इनकम जिस जिनकी ज्यादा थी, और भी कुछ पैरामीटर्स थे जैसे कि ग्रुप ए क्लास जॉब्स में थे आप, या फिर यूनिवर्सिटीज के प्रोफेसर्स हो, अच्छी खासी घराने से हो, या फिर एक लाख से ज्यादा का आपका आय था उस समय 1992 में ये बात था, और हर you know interval में इसको रिन्यू करता करा जाता था। 2017 में इसका लास्ट रिन्यूअल हुआ था, हर तीन साल में इसका रिन्यूअल होता है। 2017 में लास्ट रिन्यूअल हुआ था जिसमें इसको आठ लाख बना दिया गया है कि अगर करंट स्टेटस में आठ लाख रुपए से ज्यादा का आपका फैमिली इनकम है then you are in the creamy layer. तो रिजर्वेशन का सुख आप लोग को नहीं मिलेगा क्योंकि आप प्रिविलेज्ड हो गए हो। क्या ऐसा ही चीज एससीज और एसटीज में नहीं करना चाहिए? गवाई साहब कहते हैं कि bets for introducing the creamy layer exception for SCs and STs also that is already followed in OBCs. तो ओबीसीज में तो ये हो रहा है, तो जो एससी एसटी इकोनॉमिकली आगे निकल चुका है उनके लिए क्यों हम लोग क्रीमी लेयर स्टेटस नहीं लाते हैं? इनके लिए भी लाना जाना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिबेटेबल भी है, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि सर हम लोग तो इकोनॉमिकली अपलिफ्ट हुए हैं ना, जो सोशल इनजस्टिस हमारे साथ हुआ है इतिहास में वो कैसे ठीक होगा? Economic you know flourishment does not lead to the correction of historical wrongs. तो ये थोड़ा आपका ओपिनियन मैं जानना चाहता हूँ इस मुद्दे के ऊपर, और गवाई साहब के साथ आप रिलेट कर पा रहे हो कि नहीं। और दूसरा चीज यहाँ पे जानना चाहता हूँ, I want you to answer, इन तीन सवालों का जवाब काफी ज्यादा क्लियर अभी नहीं है और मैं आपसे सुनना चाहता हूँ, what do you think, क्या all caste in the S C S T list are currently equal? मतलब क्या एस सी एंड एस टी एक होमोजेनस एंटिटी है?
होमोजेनस मतलब जैसे पानी के बबल्स में हर एक मॉलिक्यूल सेम होता है, क्या वैसा ही जो मैंने सब क्लासेस बताया था एस सी एस टी के बीच, या फिर कुछ ऐसे क्लासेस है जो ज्यादा आगे निकल चुके हैं, कुछ ऐसे क्लासेस है जो पीछे है, ये बताइएगा। दूसरा सवाल है what is the yardstick, मतलब ठीक है Sub-classification करना है, आप बोल रहे हो कि करना है Sub-classification, ठीक है, बोडो को थोड़ा ज्यादा देंगे, किसी को थोड़ा कम देंगे, बट कैसे होगा, what is the yardstick, मतलब किस आधार पे करोगे, what are the necessary conditions कि ठीक है हाउ do you determine कि बोडोज आगे निकल गए हैं या हाजोंग अभी भी पीछे है, सोनोवाल पीछे है या कछारी आगे निकल गया है, ये how do you decide that. ये चीज के ऊपर पॉलिटिसाइजेशन भी हो सकता है, रीजनल पॉलिटिक्स भी डिटरमाइन हो सकती है। और तीसरा है should the creamy layer principle apply to schedule caste and SCs and STs. ये थोड़ा अपना पर्सनल ओपिनियन आप बताइएगा। बाकी यही सारा चीज था और इस वीडियो में मैंने कोशिश किया है कि अपना पर्सनल ओपिनियन ना रखते हुए जो भी मैंने आपको तर्क दिए हैं ये सारा का सारा किसी ना किसी जज का जजमेंट का या सुनवाई का हिस्सा है। तो आशा यही है कि पूरे जजमेंट को S C S T reservation में Sub-classification का जो जजमेंट आया है 2024 में अभी 1 अगस्त को, वो पूरा का पूरा मैंने समझाने की कोशिश किया है। अगर समझ में आया बताइएगा। बाकी रिजर्वेशन और आरक्षण के रिगार्डिंग और भी बहुत सारी जजमेंट्स है, जैसे इंदिरा साहनी केस है, एम नागराजन केस है, ठीक है, एम नागराज केस 2006 में, उसमें भी बहुत बढ़िया सुनवाई हुआ है। और अच्छा एक और चीज़ है, ये जो जजमेंट था 2000, सॉरी गवाई साहब ने जो कहा है, ये एक्चुअली एक और जजमेंट में बताया गया है, जरनैल सिंह केस, ठीक है, जरनैल सिंह केस 2018 का केस है मेरे ख्याल से, ठीक है। इस केस में भी ये चीज़ आइटरेट किया गया था, बट इसको जुडिशियल एक्टिविज्म या ओवररीच बता दिया गया था। तो ये सारे इंपॉर्टेंट केसेस के बारे में भी किसी और दिन किसी और वीडियो में हम लोग बात कर सकते हैं। अगर आप चाहते हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, जय हिंद।